जहीन दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार द लोजिकल साइन्स में मैं हूँ अलोग सिंगा तीस और आज के इस वीडियो सिसन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं railway science 32 के आठ में क्लास की जियां दोस्तों इसे पीसे की वीडियो सिसन में हम लोग होने railway science 32 क सात्मा क्लास देखा था, जहां पे हम लोग railway exam में पूछे गए कुछ महतपुन question को discuss करा था. दोस्तों आज के इस वीडियो session में भी हम लोग वैसे ही कुछ महतपुन question को discuss कर रहे होंगे, जो कि आपके railway exam में पूछे गए हैं. साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आज की सेशन का जो भी कुष्टन है उसका PDF आपको कहां मिलेगा ये हमारे टेलिग्राम गूप से मिल जाएगा जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप वहां से जाकर के PDF को एक्स सत्त हैं मिरमित्र आपका पहला स्टेट्मेंट है कि विभक्त वले का कार्ज धारा के परवा को उलटना है दूसरा है युमबकिया च्हेतर के समानतर सानरेखित कुंडली की भुजाओं पर अधिकतम बल लगता है और तीसरा है कि परतेक आधे घुर्णन के बाद धारा को उलटने की वज़ा से कुंडली में निरंतर घुर्णन होते रहता है और मिरमित्र आपको यहां पर यह सलेक्ट करना है कि इस तीन स्टेट्मेंट में से कौन साथ आपका सही है क्या कहेंगे कि गुरुजी आपने पीछे की सिजन से लगातार कई भार बताया है कि सर जो स्प कुंडली निरंतर घुर्णन करते रहता है यानि कि कुंडली निरंतर आपका क्या करता है सर गती करते रहता है जो आपका कुश्चन है उस हिसाब से स्टेट्मेंट वन और स्टेट्मेंट थी आपका क्या है सही है जबकि यहां पर दूसरा स्टेट्मेंट जो कहा जा रहा ह कि चुम्बकियाच छेतर के समानतर संरखित कुंडली की भुजाओं पर अधिक तंबल लगता है ये क्या है सर गलत है ध्यान में रखेंगे DC मोटर यहां पर डिरेक्ट करेंट मोटर की बात की जा रही है तो आप क्या कहेंगे कि गुरुजी ये चीज तो हम लोग पहले से जा भी जान रहे थे तो मेरे मितर आप ही बता दो कि आपकी इस कुस्टन का साही आंसर क्या हो जाएगा आप कहेंगे सर एक और तीन दोनों देख लीजे किस ऑप्सन में आप कहेंगे सर ऑप्सन नम्बर दी में तो आप सभी कहेंगे गुरुजी ये बिद्धु धाराके चुम क्वेस्टन है बड़ा ही सरल सा क्वेस्टन कि निम्द अभिकिरिया डैस का उदाहारन है आपका अभिकिरिया है MgOH2 और 2HCl react करके MgCl2 और 2H2O बना रहा है आप से यह पूछा जा रहा है कि यह अभिकिरिया किसका उदाहारन है आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी यहाँ पे जो MgOH2 है इसको हम लोग magnesium hydroxide पढ़ते हैं और चला जी यह क्या है आप कहेंगे जो HCl है यह क्या है आप कहेंगे गुरुजी यह एक प्रकार का अमल है क्या है अमल है और मेरे मित्र आप सभी क्या देख रहे हैं कि अभिकिरिय अमल और चार के बीच हो रही है तो जाहिर सी बात है क्या बनेगा लवन और जल बनेगा मैंने आपको कई बार बताया है कि when the acid reacted with base when the acid reacted with base then they form salt and water जब आपका अमल चार के साथ अभिकिरिया करता है तब लवन और जल बनाता है और ऐसे अभिकिरिया को क्या कहते है हम लोग त तो सर निट्रिलाइजेशन रियेक्शन यानि की उदास्निकरन अभिकिरिया कहते हैं मिरे मित्र आप सभी कहेंगे कि सर उदास्निकरन अभिकिरिया तो हमारे पहली option में है बिल्कुल आपके इस question का सही answer option number A हो जाएगा साथी आप सभी के मन में आ रहा होगा कि गुरुजी यहाँ पे संयोजन अभिकिरिया है ध्यान दीजेगा इसी को हम लोग combination reaction कहते हैं और मैंने आपको ये चीज़ भी कही बार बताया है कि जब दो अभिकारक आपास में जूट करके एकल पर्तिफल का निर्मान करते हैं तो उस अभिकिरिया को क्या बोला जाता है सर संयोजन अ अभिकिरिया का क्या है सर संकेतिक रूप है या संकेतिक निरूपन है ये कोर्शन भी आपके एक्जाम में पुछा गया था तो इस चीज़ को भी आप अपने माइंड में रखेंगे नेक्स मिड़मित्र है अब छेपन अभिकिरिया इसी को हम लोग precipitation reaction कहते हैं वैसा chemical reaction जिस सर अब छेप देखने को मिलता है और साथी उभैविस्थापन अभिकिरिया double displacement reaction कैसे होता है तो आप सभी कहेंगे आयनों के आदान परदान से क्या होता है double displacement reaction होता है नेक्स्ट है सर आप घटन अभिकिरिया इसको हम लोग decomposition reaction कहते हैं इसमें क्या होता है तो सर कोई बरा सा की टूट करके छोटे छोटे एक से अधिक परतिफल का निर्मान करते हैं जैसे कि अगर आप सभी calcium carbonate को चला जी अगर आप सभी calcium carbonate को घर्म करते हैं यह calcium oxide और carbon dioxide में टूट जाता है तो यहां पे जो calcium carbonate का अभिकिरिया हो रहा है वो कौन सा है आप कहेंगे अप घटन अभ कोशिका सिधान को च्या क्या कहते हैं आप सभी धियान में रखेंगे इसको हम लोग sales theory कहते हैं और जब भी पूछा जाये कि कोशिका सिधान किस ने परतिपादित किया आप कहेंगे परतेक जीब का सरीर कुसिका से बना होता है और परतेक जीब का सरीर कुसिका से बना होता है और परतेक जीब का सरीर कुसिका से बना होता है और साथ ही जो आपका नई कुसिका होता है और साथ ही जो आपका नई कुसिका होता है वस्तित कोशिका से क्या होता है निर्मित होता है ये क्या था स्लाइडन और स्वान का एस्टेटमेंट था और मिर्मित आप सभी को यहां पे ध्यान में रखना होगा कि जो कोशिका सिध्धान थे वो वाइरस पे लागू नहीं होती है विशानू पे लागू नहीं होती है क्य समय तक बहुत लंबे समय तक सर वो रह सकता है और इसकी सबसे बड़ी प्रोपटीज यह होती है कि यह जैसे ही किसी लिविंग चीज सजीब बस्तों के संपर्क में आते हैं यह क्या हो जाते हैं सर सजीब हो जाते हैं और मेरे मित्र इसके अंदर जो सबसे बड़ा प्रोपट में से किन जीब पर लागू नहीं होता है आप सीधे खेंगे सर वाइरस पर लागू नहीं होता है और मेरे मित्र कोशिका सिधान्त क्या है तो आप सभी कोशिका सिधान्त के दो महत्तपुन कोशिका सिधान्त के दो महत्तपुन statement को याद रखना पहला क्या तो पहला आप सभी याद रखना कि परतेक जीब का सरीर कोशिका से बना होता है और साथी आप सभी क्या याद रखेंगे आप सभी याद रखना दूसरा statement है कि नई कोशिका का जन्म या नई कोशिका नई कोशिका का निर्मान पहले से उपस्थित कोशिका से होता है और यह चीज तो आप सभों को याद ही रहेगा कि सर कोशिका सिधान किस ने दिया था स्लाइड और स्वान ने दिया था ध्यान में रखेंगे कि विसानू को कोशिका सिधान का अपबाद भी बोला जाता है तो अगर कहीं पर यह सवाल पूछा जाए कि निमलिखित में से कोसिका सिध्धान्त का आपबाद है, आप खेहंगे विसानू, क्यों? क्योνकि वाइलस पे कोसिका सिध्धान्त लागु नहीं होता है नेक्स्ट कुस्टन देखेंगे सर, बरही ही सरल सा है मैंने कई बार डिस्कस करा है आप से पुचा जा रहा है, कि एक सीधे धारावाही चालक के कारण उत्पन चुम्बक्या छेतर की दिशा इन में से किसका उप्योग करके निर्धारित की जा सकती है फ्लेमिंग का दाये हाथ का नियम, बाये हाथ के अंगुठे का नियम, क्या होगा इसका अंसर बहुत सारे मित्र यहाँ पे लगातार कन्फ्यूज होते हैं लेकिन भाई मेड़े आप सभी धियान में रखना चार बाते यहाँ पे अगर आपसे यह कोई पूछे कि बिदुधारा के चुमबकिया परभाव की खोज किस ने करा, आप सभी कहेंगे गुरुजी और अस्टेड नामक बेग्यानिक ने करा, किस ने करा, और अस्टेड नामक बेग्यानिक ने करा आपसे यह पूछा जाए कि बल की दिसा निमलिकित में से किस के नियम से पता लगाया जाता है, तो मिरे मितर मैंने आपको बताया है, कि जब हम लोग फ्लेमिंग के बाएं हाथ नियम की बात करते हैं, फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल की बात करते हैं, तो क्या कहते हैं कि सर लेप्ट हेंड रूल के अनुसार अगर हम लोग बाएं हाथ के तीन उंगली अंगुठा तरजनी और मध्यमा को कुछ इस तरह से रखे कि तीनों समान को निको तो जो अंगुठा है वो बल की दिशा को बताएगा तरजनी किसको बताएगा चुमबकी अच्छेतर की चलता है आप सभी ध्यान में रखना कि फ्लेमिंग के लेफ्ट हेंड रूल से हमें फ्लेमिंग के लेफ्ट हेंड रूल से हमें बल की दिशा का पता चलता है और जब प्रेरित धारा की बात की जाती है तो हम लोग क्या कहते हैं कि गुरुजी हम लोग फ्लेमिंग के दक्ष दिशा को बताता है तो मिड़मित्र अगर आप से पूछा जाए कि प्रेरित धारा की दिशा का पता किस नियम से लगाया जाता है तो आप सभी कहेंगे प्रेरित धारा की दिशा का पता प्रेरित धारा की दिशा का पता फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल से लगाया जाता है अब मिडमितर आप सभी ध्यान देना कि बिदुधारा के चुम्बकिया परभाव में औरेस्टिट के दोरा ये बताया गया था कि अगर किसी चालक तार से बिदुधारा परभाहित की जाए तो उस तार के चारो और चुम्बकिया छेतर हुदपन होता है अब ये जो चुम्बकिया छेतर की दिसा थी इसके बारे में किस ने बताया था तो सर मैक्सवेल नमक बग्यानिक ने बताया था जो कि आपका मैक्सवेल के दक्षिन हस्त अंगुष्ट नियम से जाना जाता है और भाई मेरे मैंने आपको कई बार बताया है कि Maxwell ने अपने दक्षिन हस्त अंगुस्ट नियम में क्या बताया था कि अगर किसी सीधी धारा बाही चालक तार को हम अपने दाएं हाथ से कुछ इस तरह से पकरें कि जो हमारा अंगुठा है वो धारा की दिशा को बता रहा है त और श्क्रू रूल भी कहते हैं तो आप सभी इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि चुमबकी अच्यत्र की दिशा किससे पता लगाया जाता है तर चुमबकी अच्यत्र की दिशा का पता किससे लगाया जाता है आप सभी याद रखेंगे आप सभी याद रखेंगे दाए हाद के अंगूस्ठ नियम से जिसको हम लोग क्या कहते हैं अंगूठे का नियम हैं क्या कहते हैं और सभी धियान मे रखना कॉर्क स्कूरू कहते हैं आपसे सवाल क्या पुछा जा रहा है? एक सिधे धरावाही चालक के कारण उत्पन चुब्मक या चैतर की दिसाइन में से किसका उप्योग करके निर्धारित की जा सकती है? आपका पहला उप्सन है फ्लेमिंग का दाये हाथ का नियम, आप कहेंगे सर ये तो प्रेरित धरा की दिसा को बता किसके दौरा दिया गया? आप कहेंगे मैक्सवेल के दौरा दिया गया और इसी को क्या कहा जाता है? कौर के स्कुरू नियम भी कहा जाता है. मैंने कई बार बताया है और आपकी सुब्धा के लिए मैंने यहाप लिख भी दिया है, तो सर आप इस चार पॉइंट को हमेशा आपने माइंड में रखिएगा. नेक्स कुशन देखेंगे सर, पांच बड़ा ही आसान सा सवाल कि कि किसी चालक का परतिरोध डैस के समानुपाती होती है. मिरमित्र परतिरोध किसी भी चालक का वहगुन है जो धारा के परवाह का बिरोध करता है और इसमें कहीं से कोई सक नहीं है कि आप समों को मालूम नहीं हो कि किसी भी चालक पदार्थ की परतिरोध किस चीज पर निर्वर करती है आप कहते हैं चालक पदार्थ के प्रकिरती पर निर्वर करती है ताप पर निर्वर करती है चालक पदार्थ के लंबाई पर निर्वर करती है और चालक पदार आपसे जो सवाल करा जा रहा है पहला अप्शन में चालक के टर्मिनलों के बीच आरोपित भी हुआ अंतर गलत है चालक से होकर परवाइत होने वाली धारा बिल्कुल गलत है सर चालक की अनुप्रस्ट काट के छेतरफल सर इसके तो बित कर्मानुपाती होती है जब कि सर किये अनुसा एक प्रकास किरन ए भी एक उत्तल दर्पन पर आपतित होती है उसका प्रावर्तन कोन क्या होगा मिरमित्र यहां पर आपका ये उत्तल दर्पन है आप सभी देख पाड़े होंगे इस उत्तल दर्पन को इसमें क्या है तो सर जो प्रकास की किरन है आप देख र खोखले गोले का एक हिस्सा होता है मिरो मित्र आप सभी धियान में रखेंगे कि गोलिया दर्पन जिस खोखले गोले का हिस्सा होता है उसका केंदर क्या कहलाता है सर वकरता केंदर क्या लाता है और भाई मिड़े अगर हम आप से पूछे कि ये कोई गोला है और ये इसका कें क्यंदर के रहे किसी भी गोला किसी भी बन कसे जो हम लोग लंब ढलते हैं वो तिरज्ण होती है और इसको मों क्या कहते सर्य परपेंडिकुलर होता है मतलब अभीलम है तो भाई इडे अगर यह उत्तल गोला का हिस्सा होता है तो हम समझने के लिए आपको बता रहे हैं अब ध्यान दीजीगा कि अभी सखेंडर से हम यहां पे एक लंब डालेंगे तो आप सबों को मालूम है कि सर दर्पन पर अगर अभिलंबुवत रूप से कोई आप्तित किरन गिरती है तो वो प्रावर्तित भी क्या होती है सर अभिलंबुवत रूप ही हो जाती है मतलब यह ऐसे आ रही है तो यह रिटर्न भी क्या होगी सर ऐसी ही हो जाएगी आप देख ल तो सर वहां पे हमारा आपतन कौन प्रावर्तन कौन अपवर्तन कौन सभी क्या हो जाएंगे सर जीरो होंगे तो आपके इस कुछ्टन का सभी आंसर क्या होगा option number D होगा बिरमित्र यहाँ पे बात किसकी की गई यहाँ पे बात की गई आपका उत्तल दर्पन की अगर बात की जाती सर अबतल दर्पन की तो आप सभी कहते कि गुरुजी अगर यह वकरता केंदर है तो यहाँ पे अगर हम एक परकास की किरन किरन इस तरह से लेते तो यह भी हमारा क्या हो जाता अभी लम और यहाँ पे भी हम लोग क्या कहते कि सर प्रावर्तन कोन और आप तन कोन दोनों क्या हो जाता जीरू ध्यान दीजिएगा कि जब आप अपवर्तन की बात करते तो आप कहते गुरुजी परकास की किरन जब एक म आध्याम को अलग करने वाली सता पर लंब बत परे तो आप सभी ध्यान में रखना कि लंब बत परने के केस में परकास की किर्णों का कोई अपवरतन नहीं होता है तो इस चीज़ को भी आप सभी कंठागर रखेंगे नरहाल बात कर लेते हम लोग अगले कुश्चन की अगला अगय सर यह कैसे सौललफ को पर मेरे मित्र होकस दूरी आपको बताना हए जब कि यहाँ पर छूमता दिया हुआ है मतलब लेंज का पावर दिया हुआ है चेलजी यहां पर अब जितने भी लेंस में हम दूरी मापते हैं वो परकासी केंद्र से मापते हैं तो परकासी केंद्र से इधर आएंगे तो सर आपतित परकास की दिशा में आएंगे इसका जो फोकस दूरी होती है वो क्या होती है पॉजिटीव होती है जबकि अबतल लेंस की बात करते है चलाजी तो अबतल लेंस का जो फोकस दूरी होता है वो क्या होता है सरदरपन के पीछे होता है यहाँ पे होता है मतलब अगर यहाँ कोई परकास की किरन आ रही है तो य इसका जो फोकल दूरी होता है वो क्या होता है निगेटीव होता है पिरे मित्र आपके कुछ्ट्टन में कहा जा रहा है कि उत्तल लेंस एक 5D छमता वाला है और सर्फ माइनस 3D छमता वाला अबतल लेंस है दोनों को जोड़ा गया है और इस संयोजन की फोकस दूरी आपको ब और आपके सराल स pięड लेंस यहां पर पर फ़ voter यहां पर प्लस है हमारा और यह क्या हो जाएगा सर माइनस 3D?」 भाइ मिड़े P equal to आप सभी क्या कहेंगे कि गुरु जी plus 5 माइनस 3 कितना होगा चिला आप कहेंगा गुरु जी यह हो जाएगा हमारा plus 2 कितना हो जाएगा आपका plus 2 plus minus हो जाएगा और 5 में से 3 जाएगा तो कितना होगा थो बढ़ावला साइन है तो से पुछा जाना है कि इसकी i9 कि इतनी अप जब आपने लेंस को जोड़ दिया उत्तल लेंस और अबप्तल लेंस इस दोनों को ढ़़ दिया तो इसका टोटल आपका पावर कितना मिल रहा है सरफ पलस्टूडी प्राइब भूदी मिल रहा है अब हमको इस प्लास ट्रूड के साथ फोकस्दूरी निकालना है सेउम्प्ट लेंस का क्या कहिएगा गुरु जो पाबर होता है वह तो लेंस की focus doora का ब्युत करमानुपाती होता है ध्यान रख़ियेगा इस चीज को कि جो lens की छमता होती है वो lens की focus doora के ब्युत करमानुपाती होती है और lens की छमता का SI unit हम लोग diopter तब लेते है, sir जब focus doori किसमे होती है, sir meter में अगर मीटर में नहीं है तो हम लोग मीटर में उसको बदल लेते हैं ज्यान देंगे कि यहां पर फोकस दूरी आपका कि सॉरी छमता कितना है सर संयूक्त लेंस का 2 और यह क्या हो जाएगा 1 बटा F आप क्या कहेंगे गुरुजी 2 F इकॉल 2 1 हो जाएगा और F इकॉल 2 हम लोग क्या लिखेंगे 1 बटा 2 यह कितना हो जाएगा 0.5 मीटर जिसको हम लोग क्या लिख सकते हैं आप कहेंगे 50 सेंटी मीटर लिख सकते हैं तो मेरे मितर आपसे जो कुस्टन करा जा रहा है कि 5D चमता वाले एक उत्तल लेंस को माइनस 3D चमता वाले एक अप्तल लेंस के साथ जोर कर रखा गया है इस सेयोजन की फोकस दूरी कितनी होगी आप सभी कहेंगे सर इस सेयोजन की फोकस दूरी जो है वो 50 सेंटी मीटर होगी कैसे आया आप सभी ने अभी जस्ट देखा है उमीद करते हैं समझ पाए होंगे नेक्स्ट कुस्टन देखिएगा सर कुस्टन नमबर एट कि मेंडल से पहले कई बेग्यानिक ने मटर और अन जीवों में लक्षन की वनसागती का अध्यन सुरू कर दिया था लेकिन मेंडल वनसागती के नियम देने में सफल रहे मेंडल की सफलता से संबंधित कुछ तर्क नीचे दिये गया है जिसमें से एक के अलाबा अन सभी सही है गलत तर्क का चेहन कीजिए मेंडल के जो अनुबान सिकी को लेकर के सर अपना एक्सपरिमेंट था उस बेस पे यहाँ पे चार आपको स्टेटमेंट दिये गया है और इस चारों स्टेटमेंट में से कोई एक गलत है और उसी गलत को आपको छाटना है पहला स्टेटमेंट में क्या कहा जा रहा है कि में प्रतेक पिढ़ी में किसी बिसेस लक्षन वाले जीवों की गिन्ती रखी थी बिल्कुली सई है सर जब इन्होंने मतर के पौदे पे लक्षन करा था तो सर बॉने पौदे और लंबा पौधा था इन्होंने एक special characteristics पर क्या करा था सर, focus करा था, मतलब आपका ये statement सही है, दूसरा है कि उन्होंने एक समय में एक लक्षन की वंसागती का अध्यान किया, बिल्कुल सही है ये भी सर, उन्होंने एक समय में एक ही चीज पर focus करा, कि अगर लंबा है तो क्यूं है और बॉना है तो क्यूं है, फिर उन्होंने क्या, जबकि उन्होंसे पहले के बघ्यानिकों ने जीव को संपुन रूप से लेकर करके अध्यान किया था, सर ये बात भी पूरी तरह से सई है, नेक्स्ट है कि उन्होंने अपने बिज्ञान और गनीत की ज्यान को मिश्रित किया था, बिढ़े में तर सब्सक्राइब करने के लिए अपने mathematical केलोशन का भी निया था मतलब किया कि यह आपका तीसरा statement है है आपका चौधा ऐक उन्होंने छोटे आकार के नमूने के अधार कीया था मेरे मितर यह कोई उनका क्तला क्या सकती हो तर्क नहीं था और ज applying क्या था उन्होंने और भी कई कार्ज किये थे तो कहीं न कहीं मेंडल का मेंडल के बारे में जो ये आपका statement है वो क्या है सर मैच नहीं कर रहा है मतलब क्या सर गलत है और गलत कथा नहीं आपको चुनना था तो आप क्या कहेंगे सर option number D is the right answer of this question अगर आपसे कोई ये पूछे कि अनुवानसे की का जनक किसे बोला जाता है आप सभी किसका नाम लेंगे सर मैंडल का नाम लेंगे next question देखेंगे सर question number 9 आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोपीन योगिक की समझातिय सरेनी का अगला चौथा सदस कोन सा होगा मेरे में तर ध्यान दीजेगा यहाँ पर बात प्रोपीन की की जा रही है तो ये किस गुरूप का compound होगा प्रोपीन की की जा रही है तो ये किस गुरूप का compound होगा आप सभी याद रखना एलकीन गुरूप का compound होगा जिसका जेनरल फ़र्मूला क्या होता है? CnH2n होता है. जिसका जेनरल फ़र्मूला क्या होता है, सर? CnH2n होता. आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोपीन योगिक की समझातिय सरणी का अगला चौथा सदस क्या होगा? ध्यान रखेंगे प्रॉप. हम लोग एक कार्बन के लिए मैथ लेते हैं, दूसरे के लिए सर, एथ, तीसरे के लिए प्रॉप, चौथे के लिए ब्यूट लेते हैं, पाच में के लिए सर, पेंट लेते हैं. तो मेरे मितर, यहाँ पे प्रोपीन लिखा गया है, तो कितने कार्बन की बात की गई है? अगला चौथा सदस क्या होगा तो आप कहेंगे सर C3 कार्बन 3 है चौथा सदस बोल रहा है तो हम लोग कार्बन 7 की बात करेंगे और जो सर चौथा सदस होगा इस स्रीज का जो आपका प्रोपीन के बाद जो चौथा सदस होगा वो क्या होगा ? तो आप कहेंगे sir, carbon की सक्या तो 7 हो जाएगी, 14 सदस, तो sir, 4, 5, 6, और 7, तो आप कहेंगे sir, carbon सक्यांत होगा, तो hydrogen कितना हो जाएगा हमारा, 14, C7, H14, क्या हो जाएगा sir, C7, H14, और इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, सर हैपटीन पढ़ेंगे, आप क्या कहेंगे, सर option number C में है, तो बिल्कुल आपकी इस question का सही answer, option number C हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, कि ये जो आपका C2H4 है, ये क्या होगा, तो सर एलकीन गुरूप का, एलकीन गुरूप का प CnH2N, CnH2N, तो आप क्या कहेंगे, कि गुरूजी ये भी प्रोपीन, यानि कि एलकीन गुरूप का ही compound होगा, और इसको क्या पढ़ेंगे हम लोग, हैक्सीन पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, हैक्सीन, और ये क्या होगा, आप कहेंगे सर, ये तो हमारा हैप्टीन हो जा लेते हैं, तीज कारवन के लिए पॉप लेते हैं, और चार कारवन के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, और छे के लिए सर हेक्सीन, साथ के लिए हम लोग हैप्टीन, आठ के लिए औक्टीन, नौ के लिए नौनेन, और दस के लिए डॉकेन लेते हैं, तो इस तरह स संचलन को सुगम बनाने के लिए कोसी का हमें परिवर्तन लाता है तो सर ये सीधा सीधा आंसर है option number a is the right answer of this question मेरे में तर धियान में रखेंगे कि अगर हम लोग पादप हार्मोन की बात करते हैं तो आप सभी को धियान में रखना होगा कि प्लांट में जो आपका chemical रूप से नियंतरन होता है उस chemical रूप से नियंतरन के लिए मुख रूप से जिम्यवार कोन होता है सर आपके बात करते हैं लोग अगले कुस्चिन की, अगला कोस्चिन है, कोस्चिन नमबर 11, कि कारबन C4 पलस आयन बनाने में असमर्थ क्यूं होता है, मेरम इतर आप सवों को मालूम है, कि कारबन ना तो सर एलेक्ट्रोन का लॉस कर सकता है, और नहीं गेन कर सकता है, दोनों ही केस में इसे ज्यादा मातरा में उर्जा की जरुत होगी, that's why ये क्या करते हैं sir, साजा करते हैं electron का, और साजा करके अपना octet पुरा करते हैं, और खुद को S-thi करवाते हैं, तो मतलब साफ है कि loss और gain करने में अधिक मातरा की उर्जा क्याब सकता होती है, जिसके वज़से ये क्या करते हैं हमेशा, sir, covalent bond बनाते हैं, तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि carbon C4 plus iron बनाने में और समर्थ क्यूं होता है, पहला है क्योंकि यह स्रिंखलन गुन परदर्शित करता है, नहीं, carbon अपने स्रिंखलन गुन के कारण बहुत ज़्यादा योगिक बनाते हैं, ये चीज़ सही है, लेकिन ये C4 plus इसलिए नहीं बनाते हैं, कि सर ये स्रिंखलन गुन catenation की properties होती है, ये सर बात बिल्कुल ही गलत है, दूसरा, क्योंकि यहां आसानी से electron गरहन करता है, ये electron तो गरहन कर ही नहीं सकता, next है कि क्योंकि इसके निर्मान के लिए अधिक मात्रा में उर्जा की आवसकता होती है, ये बिल्कुल सही है, और आपके इस question का सही answer option number C होका, ध्यान में रखेंगे, चौथा है कि क्योंकि इसमें चतुस सियों जकता होती है, तो मेरे मितर आप सभी ध्यान में रखेंगे, कि ये अपने tetra valency और साथी साथ catenation properties के चलते, बहुत जादा योगी का निर्मान करते हैं, और साथी आपके पीछे की session में एक question पूछा गया था कि carbon आस्थाई योगी का निर्मान क्यों करते हैं, तो सर कार्बन बहुत जादा आस्थाई योगी का निर्मान इसलिए कर पाते हैं, क्योंकि इसकी जो आकार होती है, वो क्या होती है, सर छोटा होता है, next question देखिएगा सर जी, क्या है, question number 12, कि किसी दियेगे गोलिया दरपन की वकरता तिर्जिया, minus 20 cm है, दरपन की focus दूरी क्या होगी, आप सभी कहेंगे, कि गुरुजी, f equal to हम लोग परे है, r बटा 2 होता है, वकरता तिर्जिया, minus 20 cm है, तो minus 20 बटा 2 कितना हो जाएगा, सर, focus argadar, six दूरी, minus 10 cm, सही answer option number D हो साएगा, घ्रमितर धेवान दिजियेगा, कि यहां पर वकरता तिर्जिया, minus 20 cm है, तो किस दरपन की है, आप कहेंगे सर, अबतल दरपन की वकरता तिर्जिया क्या होती है रिनातमक होती है अबतल दर्पन की वक्रता तिर्जा क्या होती है रिनातमक जबकि उत्तल दर्पन की वक्रता तिर्जा क्या होती है धनातमक होती है नेक्स्ट कुस्टन देखिएगा सर, कुस्टन नमबर 13, कि नीचे दिये गए कथनों पर बिचार कीजिए और सही उत्तर का चेहन कीजिए, गर्म करने पर कॉपर पॉडर की सतह पर कॉपर ओक्साइड के काले रंग की परत चड़ जाती है, मिरे मित्र ध्यान दीजेगा, कि ज इसा होता है सर, काला होता है, दूसरे स्टीटमेंट में क्या कहा जा रहा है, कि यदि इस गर्म कियेगे पदार्थ CUO के उपर से हाइड्रोजन गैस परभाहित की जाती है, तो सतह पर मौझूद काली परत भूरी हो जाती है, मतलब क्या हुआ कि कॉपर ओक्साइड के उपर से, जब हाइड्रोजन गैस परभाहित की जाती है, तो आप सभी धियान में रखेंगे, कि सर, कॉपर अलग हो जाता है, और साथी हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुट करके क्या बना लेता है, सर, H2O, और ये जो आपको कॉपर दिखता है, सर, इसका रंग कैसा हो जाता है, सर, इसका रंग भूरा होता है, यानि कि statement 1 और 2 दोनों क्या है, सर, सही है, तो आप कहेंगे, सर, option number B is the right answer of this question, क्यों, क्योंकि दोनों का थन सत्त है, बात करते हैं, सर, अगले question की, अगला question है, question number 14, कि ततों के सहियोंजी कोस, electron क्या अनुसरा, उनका सही करम क्या है, आप काते हैं, valence cell कहते हैं, आप कहेंगे ये क्या होता है, आप सभी धियान में रखना, कि अगर हम लोग किसी परमानु की संदशना की बात करते हैं, तो आप कहते हैं, और इसके केंदर में क्या होता है, सरजी नाभिक होता है, जिसमें proton और neutron उपस्थित होता है, इसके चारों और electron चक्कर लगाते रहते हैं, आप सभी ध्यान में रखेंगे कि किसी भी परमानु का जो सबसे बायतम कक्छा होता है, उसको क्या बोला जाता है? जो पस्तित electron को क्या बोला जाता है? बाहतम कक्ष्था में उपस्तित एलेक्ट्रोन को क्या बोला जाता है संयोजी एलेक्ट्रोन बोला जाता है ध्यान में रखेंगे कि आपका जो बाकी का कक्षा होता है बाहरी कक्षा को छोड़ करके ये और ये जो कक्षा है इसको क्या बोला जाता है तो सर इसको कोर सेल बोला जाता है और मिरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि परमानु के किसी एक कक्षा में अधिक्तम एलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वाइर होती है जहाँ पर एंड क्या है सर तो सर एंड जो है वो कक्षा संख्या है मिरे मित्र ध्यान देंगे कि अगर हम लोग करें या से योजी का अच्छा की बात करें तो आप सभी क्या कहेंगे कि सर यहां पर हमारा जो पर्मानु दिया हुआ है उसमें कौन-कौन है तो सर फ्लोरीन है फिर ऑक्सीजन है फिर क्या है सर कार्बन है लिथियम है और कुछ है सर क्या हां सर नियोन है और क्या है सर तो सर न नहाँ पर फ्लोरीन की अटॉमिक नंबर कितनी होती है सर 9 ऑक्सिजन के अटॉमिक नंबर कितनी होती है सर 8 कारवन के अटॉमिक नंबर 6 लिथियम का सर 3 नियोन का 10 नैट्रोजन 7 बोरॉन कितना होता है सर तो हम लोग कहते सर बोरॉन 5 होता है बेरिलियम सर तो सर बेरिलियम को को हम लोग चार लेते हैं ठीके अब ध्यान देना कि अगर हम लोग फिलॉरीन की बात करेंगेwhile09 अ तो कहेंगे दो साथ आक्सीजन के लिए सट तो چे कारबन के लिए सर दो और चार लिथियम के लिए सर दो और एक न नीयोन के लिए सर दो आठ नाइट्रोजन के लिए सर दो पांच, बेरिलियम के लिए सर दो तीन और बेरिलियम के लिए हम लोग क्या कहेंगे सर दो दो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि ये आपका पहला कक्छा को बता रहा है, फोस्ट सेल को और ये सकेंड सेल को बता रहा है, आप सभी ध्यान में रखेंगे कि इन सभ परमानू का जो सकेंड सेल है वही क्या है सर बाहतम कक्छा है वही क्या है बाहतम कक्छा है और मेरे मित्र आप सभी ध्यान देना कि फुलोरीन के बाहतम कोस को यहां पर क्या बोला जाएगा आप कहेंगे सर सहियोजी कोस बोला जाएगा आप ऑक्सिजन के बाहतम कोस को जी अर्फ। दिखाई पर रहा है। वो किस में? आप कहेंगे सर, फलोरीन में दिखाई पर रहा है। अब बहुत सारे मितर कहेंगे कि गुरुजी ऐसा कहें कर रहे हैं। हमारा तो यहाँ पे। नियोन भी है। और इसके बाहरी कख्छा में आठ एलेक्ट्रोन है बिरमित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि नियोन चुकि अक्रिया गैस होती है नियोन क्या होती है सर अक्रिया गैस होती है तो अक्रिया गैस कभी भी कैमिकल रियक्षान में पार्टिसिपेट नहीं करता है तो हम ये कहेंगे कि सर ये इसका सयोजी एलेक् जब अभिकिरिया ही नहीं करेगा जूरेगा ही नहीं तो हम इसके स्योजी एलेक्टरॉन की बात नहीं करेंगे और आप सभी ध्यान में रखेंगे कि जो अक्रिया गैस्तत तो होते हैं उसकी कोई स्योजकता नहीं होती है क्यों क्योंकि सर्वों o chemical reaction में participate नहीं करते हैं सबसे ज़्यादा एलेक्ट्रों सायोजी कोस में किसका है सर फ्लोरीन का है अब फ्लोरीन के बाद किसका है सर ऑक्सीजन का है ऑक्सीजन के बाद क्या है सर तो आप सभी कहेंगे सर ऑक्सीजन के बाद यहां पे नाइट्रोजन का है और नाइट्रोजन के बाद आप कहेंगे त सर बिलकुल ही सही है कि फ्'RE you में यहां प्लोरीन में यहां पे oxygen से ज्यादा है सर संयोजी कोसमेel farm की उपस्तिति है यहां पर ऑखी जनोक से खेले उप्लोरीन में कितना है साथ तो यह वाला थिक है यहां तक अब यहाँ पे ध्यान देना कि सर ये जो carbon है इसमें lithium से ज़्यादा है lithium में संयो जी कोस्ट की electrons नहीं कितनी है सर एक जब कि carbon में कितना है सर तो आप कहेंगे सर carbon में तो 4 है मतलब सर cool मिला कि ये वाला relation क्या लग रहा है आपको सही लग रहा है ते लिए इसको हम round कर लेते हैं अब next की बात करते हैं चेक करते हैं तो सर यहाँ पे दिया हुआ है neon neon में ठीक है सर बहुत जादा electron की संख्या है nitrogen उससे कम अब fluorine fluorine में तो सर यहाँ पे fluorine में आप सभी देख रहे हैं कि 7 है जबकि nitrogen के बाद यहाँ पे fluorine को रखा गया है यह क्या हो जाएगा सर गलत हो जाएगा lithium आप देखिए कि lithium और oxygen में संबन दिखाया गया है कि lithium में सहयोग्त electron कोसों की सहयोजी electron की संख्या जादा है यह क्या होगा गलत boron यहाँ पे देखिए कि कार्बन से जादा boron में दिखाया गया है जबकि आप देख रहे कि कार्बन में सहयोजी कोस में electron की संख्या कितनी है सर चार जबकि boron में कितना है तीन तो आप कहेंगे सर यह भी गलत है हमारा सही क्या होगा option number A हो साएगा तो मेरे ख्याल से चीजों को आप सभी समझ पाए होंगे आईए बात करते हैं अगले question की question number 15 कि निमलिकित में से कौन सा उपकरन बिदुधारा के तापिया प्रभाव प्याधारित है ताप दिप्ट लेंट और सर right answer of this question next question देखेंगे सर question number 16 कि कुछ खात पदार्थों को जल्दी से पकाने के लिए हम डैस का उप्योग कर सकते हैं बेकिंग पॉर्डर का इस्तामाल करते हैं और मेरे मित्र sodium chloride इसका formula क्या होता है NACL ध्यान में रखेंगे इसी को हम लोग क्या कहते हैं table salt भी कहते हैं क्या कहते सर table salt भी कहते हैं तो ये चीज़ भी आप सभी ध्यान में रखेंगा ammonium chloride को चिला जी नौसादर भी बोला जाता है ठीक है जिसका formula क्या होता है NH4Cl होता है bleaching powder calcium oxy chloride या calcium hypo chloride बोलते है formula CAO CL2 होता है next question आप से पूछा जा रहा है कि एक तिर्भुजाकार काच के prism के माध्यम से अपवर्तित होने वाली परकास की किरन के लिए बिचलन कोन dash के बीच का कोन होता है मेरे में तर आप सभी ध्यान में रखेंगे कि prism क्या होता है तो सर पूछा जो है वो दो अपवर्तक प्रिष्टों से घिरा हुआ एक तिर्भुजाकार आपका यह होता है मतलब आकिर्ती होता है जैसे कि अगर हम लोग बात करें कि यह हमारा एक तिर्भुजाकार संडचना है और यह वाला क्या है सर दो आयताकार हमारा काच का टुकरा है तो आप सभी धियान में रखेंगे कि इसको हम लोग क्या कहेंगे अपवर्तक प्रिष्ट कहेंगे क्या कहेंगे अपवर्तक प्रिष्ट कहेंगे और मिरे मितर यह भी क्या होगा आप कहेंगे आपवर्तक प्रिस्ट ध्यान में बस ये रखिएगा चिलाजी, कि दो आपवर्तक प्रिस्ट के बीच में जो कौन बनता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रिस्म का कौन कहते हैं, या आपवर्तक कौन कहते हैं, जो कि कितना होता है सर, तो हम लोग कहतें सर, य द्यान में रखेंगे कि अगर इस प्रिज्म पर कोई परकास की किरन इस तरह से पर रही है तो यह बाली किरन क्या कहलाएगी आपतित किरन कहलाएगी क्या कहलाएगी आपतित किरन कहलाएगी और मेरे मित्र जैसी यह इसमें जाएगी तो क्या होगा आप कहेंगे सर यह अपव किरन कहेंगे और मेरे मित्र अगर आप आप्तित किरन को थोरा सा इधर बरहाएं और निर्गत किरन को थोरा सा इधर बरहाएं यहां पर आपको एंगल बन रहा है ध्यान में रखेगा इसी एंगल को हम लोग क्या कहते हैं बिचलन कोन कहते हैं क्या कहते हैं बिचलन कोन एंगल of deviation कहते हैं, मतलब क्या हुआ, कि आपतित किरन और निर्गत किरन के बीच जो कोन बनता है, या फिर आपतित किरन और निर्गत किरन के चलते जो कोन बनता है, वही हमारा क्या क्या कहलाता है, प्रिज्म का बिचलन कोन कहलाता है, तो जो तो सवाल पुछा जा रहा है कि एक तिर्भुजाकार काच के प्रिज्म के माध्यम से अपवर्तित होने वाली परकास की रन के लिए विचलन कोर्ण डैस के बीच का कोन होता है आप कहेंगे आपतित की रन और निर्गत की रन के बीच का कोन होता है तो सही आंसर आपका option number D हो जाएगा next question देखेंगे question number 18 कि निमलिकित में से किस खाद पतार्त में iron परचूर मातरा में पाई जाती है सर गूर में iron परचूर मातरा में पाई जाएगी बूद में सर केल्सियम की मातरा रहती है जो आपके हड़ी को मजबूत करने के लिए बहुत ही जरूरी होता है चाब प्लस आयन सांदरता के बढ़ते करम में pH का मान क्या होगा मेरे मित्र पहले हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा A B C D E billion है इसके pH value को लिख लेते हैं A का pH value कितना है गुरूजी 4 B का pH value 1 C का pH value 11 D का pH value कितना है सर 7 और E का pH value कितना है नौ अब आपको क्या करना है तो सर H प्लस आयन सांदरन के बढ़ते करम में pH का मान क्या होगा ये चीज़ हमें बताना है H plus ion सांदरन के बढ़ते करम की बात की जारी है तो आप सबों को मालूम है कि अमल क्या करता है, SIR? H plus ion परदान करता है जबकि जो छार होते हैं, वो OH minus ion देते हैं और आप सभी क्या कहेंगे? कि SIR, अगर हम लोग H plus ion के बढ़ते सांदरन की बात करेंगे तो हम सबों को मालूम है कि H प्लस आयन की सांदरता जितनी कम होगी, मतलब क्या, कि pH वेल्यू में सर, हमारा मान जितना कम होगा, वो उतना ज्यादा हमलियता को बताएगा, और जितना ज्यादा होगा, वो उतना ज्यादा छारियता को बताएगा, चुकि हमें बढ़ते करम में चलना है बढ़ते करब में चलना है तो हम लोग H पलस आयन के सबसे छोटे मान से आगे बढ़ेंगे मेरे मितर आप कहेंगे कि सर इस में छारियता की प्रोपर्टी होगी अम्लियता की प्रोपर्टी तो नहीं होगी आप कहेंगे सर बिल्कुल तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान देना कि C जो है आपका इसमें छार्याता की प्रोपर्टीज होगी चुकि हमको बढ़ते करम में चलना है तो जाइड सी बात है कि इसमें H प्लस आयन का मान सबसे कम होगा इन सभी बिल्यान में आप कहेंगे तो ये साथ होगा इधर आएंगे तो घटता चला जाएगा और इधर आएंगे तो बढ़ता चला जाएगा तो आप कहेंगे सर C के बाद हम E को रखेंगे अच्छा ध्यान दिजिएगा कि E का pH value कितना है और आप सभी देख रहे हैं कि D का pH value कितना है तो सर 7 तो E के बाद आ तो आप क्या समझ रहे हैं इससे आप यह समझ रहे हैं कि सर जैसे जैसे हम इधर बढ़ते गए हम इधर बढ़ते गए एच प्लस आयन की सांदरता क्या हो गई बढ़ती गई क्योंकि हमें मालूम है कि पी एच वैल्यू अगर कम है साथ से कम है साथ से जितना ज्यादा क्या होगा है एच प्लस आयन होगा साथ से जितना ज्यादा होगा उसमें उतना ज्यादा क्या होगा ओ हमारा सही करम है देख लीजिए किस option में है आप कहेंगे कि गुरुजी c e d c d e ये तो नहीं होगा अच्छा c e c e d a b ये ठीक है सर आपके इस question का सही answer option number b हो जाएगा बाकी का कोई और option सर इस करम को नहीं दर सारा नेक्स question देखेंगे सर question number 20 कि 12 परीशंचरन नहीं होता है सर मिढकों में 12 परीशंचरन नहीं होता है बहुत ही सरल सा सवाल था next question sir कि हिमालय की किस पुस्प में पूर्ति रोधी एंटी सैप्टिक गुन होते हैं और इसलिए यह खरोचों को ठीक करने में मदद करता है सर ब्रहम कमल ये चीज़ ध्यान में रखेगा ये आपके लिए भिवियाय है और मेरे मित्र पौरानिक कथा के अनुसार ऐसा माना जात सब्सक्राइव सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब अधिक तो नेक्स कुस्सन है कुस्सन नमबर 23 कि रमेश एक बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए एक पदार्थ का चैन करना चाहता है चैनित पदार्थ में इनमें से कून से गुन होनी चाहिए पहला statement है निम्न गलनांग दूसरा है उच तापमान पर चमाकने की छमता और तीसरा है सर उच परतिरोध मेरे मितर आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी यहां पे निम्न गलनांग का तो कोई तातपरज ही नहीं निकलता है जो हमारा दूसरा जो statement दो और तीन है यह क्या है बिल्कुल ही सही है और आपके हिसाब सिस question का सही आंसर क्या हो जाएगा option नंबर A हो जाएगा साथी मिरे मितर आप सबों को मालूम है बल्ब का filament किससे बना होता है आप कहते सर टंगस्टन से बना होता है और साथी बल्ब में कौन से गैस भरे जाते हैं और बल्ब का जो filament टंगस्टन है उसके लिए लोग symbol क्या लिखते है डबलू जो कि उसकी लेटीन ने वाल्फरम से आया है आए बात करते हैं अगले question की next question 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 number 24 कि फ्लोयम पौधय का संभानी उत्तक है बिल्कुल जाइलम और फ्लोयम जो प्लांट के complex permanent tissue कहलाते है जटिल अस्थाई उत्तक कहलाते हैं वो क्या है सर संभान उत्तक माने जाते हैं जहाँ पे जैलम जल का संभान करता है और जो फ्लोयम होता है वो क्या करता है तो सर भोजन और हार्मोंस यानि की food और हार्मोंस का संभान करता है और भोजन को यह हम लोग क्या कहते हैं पोसक तो आपकी इस question का सही answer option number D हो जाएगा जल के संभाहन के लिए आप सभी याद रखेंगे जल के संभाहन के लिए कौन जी में बार होगा आप सभी कहेंगे जाइलम क्या होगा जाइलम गैसों का बीनी में तो सर पौधे के रंदर से होता है और प्रकास अंसलिशन पर किरिया के दोरान जो आपको oxygen बनता है वो क्या होता है तो सर पौधे के लिए अपसिस्ट पदार्थ होता है तो ये चीज भी आप सभी अपने mind में रखेंगे Next question, question number 24 कि dash के उप्योग से परियावरन के अनुकूल carry back तयार किये जा सकते हैं काच, plastic, rubber, कागज क्या कहिएगा, सर कागज के उप्योग से परियावरन के अनुकूल carry back तयार किये जा सकते हैं मेरे मित्र, आपके आज के इसे लिशन में टोटल 25 को स्थन थे, जिसको आपने बड़े ही आसानी से clear कर लिया है और मेरे ख्याल से अब आपको इस तरह का बेल आइकन दबा लिजेगा, ताकि इस तरह के एक्जाम रेलेबेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे, और आप उसको सबसे पहले देख पाओ, मिलते हैं फिर अगले वीडियो सेशन में तब तक के लिए, best of luck, thank you have a nice day